अब इस लेक्चर के अंदर आपको मैं ये बताऊंगा कि कौन से इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं जो आपको डिस्क्रिप्टिव Statistics के अंदर समझना ज़रूरी हैं। पहले हम उनको एनलिस्ट करेंगे, एनलिस्ट करने के बाद बारी-बारी देखेंगे कि हमने अभी तक कौन से पढ़ लिए हैं और आने वाले दिनों के अंदर या आज के लेक्चर में हम कौन-कौन से कवर करने वाले हैं। स्क्रीन में शेयर करता हूँ। यहाँ पे स्टेप्स को पहले हम लिख लेते हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं। सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्टिव Statistics के अंदर यानी कि डिस्क्रिप्टिव Statistics के अंदर जो पहला पॉइंट पढ़ना है वो होना चाहिए number one is you should know about the population versus sample. आपको पता होना चाहिए सैंपल क्या है और पॉपुलेशन क्या है, ठीक है। रीज़न क्या है, क्योंकि इसके फॉर्मूले डिफरेंट है और इसके फॉर्मूले डिफरेंट है। वो जो एन माइनस वन आ रहा था ना, मीन मीडियन मॉड के बाद हमने स्टैंडर्ड डेविएशन वेरिएंस की जो इक्वेशंस देखी थी उसकी वजह से। नंबर टू, जो अगला कॉन्सेप्ट है आपको पता होना चाहिए कि सेंट्रल टेंडेंसी क्या है। सेंट्रल टेंडेंसी ये भी हमने देख ली है, जिसमें आता है मीन, मीडियन और मॉड। मीन, मीडियन और मॉड, ठीक है। इसके बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए डिस्क्रिप्टिव Statistics के लिए। फिर तीसरी चीज़ जो आती है that is very important और अक्सर औकात लोग इसको इग्नोर भी करते हैं, वो है सेंट्रल टेंडेंसी के बाद हमारे पास आएगा measure of variability. Measure of variability जिसको हम डिस्पर्शन भी कहते हैं और इसी को हम बोलते हैं spread. So measure of variability, इसको आप मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी भी कह सकते हैं। एम ओ मैंने लिख दिया, इसका मतलब मेजर ऑफ है। नंबर फोर, आपको क्या आना चाहिए पता? आपको पता होना चाहिए आउटलायर्स क्या होते हैं, ठीक है। नंबर फिफ्थ इज आपको डिफरेंट किस्म की डेटा विजुअलाइजेशन टेक्निक्स का पता हो, data visualisation tools and plots. आपको पता हो कि कौन-कौन से प्लॉट्स जो हैं हमने यूज़ करने हैं जब हम किसी चीज़ को बता रहे होंगे। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कुछ प्लॉट्स की टाइप और उनकी यूज़ बता देता हूँ। सबसे पहला फ्रीक्वेंसी टेबल का आपको पता हो, फ्रीक्वेंसी टेबल या फ्रीक्वेंसी प्लॉट कैसे बनाते हैं। इसको हम, जारी बात है फ्रीक्वेंसी का मतलब ही ये है कि आपको मीन मॉड का ज़्यादा पता हो, यानी कि यूनिक वैल्यूज जो हम देखते हैं, ठीक है। फिर आपको पता होना चाहिए दूसरी कैटेगरी जो हमारे पास आती है, हमारे पास आती है जी बार चार्ट की। बार चार्ट, बार चार्ट के अंदर कौन-कौन सी हमें चीज़ें पता होनी चाहिए। उसमें कई किस्म के चार्ट्स आते हैं बार चार्ट्स के अंदर और हमें वो चार्ट्स बनाने आने चाहिए, ठीक है। फिर हमारे पास इसी के अंदर चार्ट्स के अंदर अगर मैं बताऊं तो हिस्टोग्राम आता है, जिससे हमने हिस्टोग्राम जिससे हम डिस्ट्रीब्यूशन चेक करेंगे, डिस्ट्रीब्यूशन चेक करेंगे। फिर हमारे पास आता है बॉक्स प्लॉट, जिससे हम आउटलायर्स वगैरह का पता लगा देते हैं। बॉक्स प्लॉट, इससे डिस्ट्रीब्यूशन प्लस आउटलायर ये पता चलेंगे, ठीक है, बॉक्स प्लॉट के थ्रू। फिर हमारे पास जो अगली चीज़ आएगी, we can also do some kind of bivariate plots. मैं इसको तीसरे नंबर पे रख लेता हूँ बाईवेरिएट प्लॉट्स के ऊपर, यानी कि ऐसे प्लॉट जो दो वेरिएबल्स के बने, ये यूनिवेरिएट के हैं, यूनिवेरिएट के, ये बाईवेरिएट प्लॉट्स। बाईवेरिएट्स प्लॉट्स क्या होते हैं वो देखते हैं हम। दो चीज़ों के प्लॉट, यानी कि दो वेरिएबल्स के जब आप प्लॉट बनाएंगे उनको बोलते हैं बाई वेरिएबल प्लॉट्स, ठीक है, बाई वेरिएट प्लॉट्स, जिसके अंदर एक तो स्कैटर प्लॉट है, स्कैटर प्लॉट, और दूसरा आपके पास आता है लाइन चार्ट, ठीक है। दो वेरिएबल्स के जब आप प्लॉट बनाते हैं तो ये इस तरीके से आपके पास प्लॉट्स आ जाएंगे, खासतौर पे अगर दोनों आपके पास क्या हो, न्यूमेरिक हो। अगर एक कैटेगोरिकल हो तो फिर आपके पास किसी भी किस्म का चार्ट बन सकता है। और कौन सा चार्ट कब बनाना है, यानी कि डेटा विजुअलाइजेशन पे कमांड, विजुअलाइजेशन पे कमांड कैसे लेनी है, उसके लिए ये एंड्रियो बेला की गाइड हमारे पास पड़ी हुई है, ठीक है। सो डिस्क्रिप्टिव Statistics के अंदर आपको ये कुछ चीज़ें आना ज़रूरी हैं, ख़ासतौर पे डिस्ट्रीब्यूशन के लिए और डिफरेंट किस्म की समराइजेशन के लिए। अगर आप गौर करें तो आपके पास डिस्क्रिप्टिव Statistics में सैंपल और पॉपुलेशन का concept, central tendency, measure of dispersion, ये आपको बेसिकली कंपोजिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन बता देता है। कंपोजिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन कैसे, जब आप डिफरेंट किस्म के प्लॉट्स भी बनाएंगे आपको डिस्ट्रीब्यूशन का पता चल जाएगा। और फिर इसके बाद हमारे पास आता है जब आपके पास मीन्स आ गए तो उन मीन्स को कंपेयर आप कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि एक इसका मीन मेरे पास आ गया, एक इसका आ गया, इसकी स्टैंडर्ड डेविएशन आ गई, इसकी स्टैंडर्ड डेविएशन आ गई, तो हम ए और बी को कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है। और ज़्यादातर लोग इस कंपैरिजन को इन्फ्रेंशियल Statistics के ऊपर रखते हैं क्योंकि हाइपोथेसिस टेस्टिंग आपने करनी होती है। सो, हमारे पास ये एक फाइन लाइन है, अगर आप सैंपल के बारे में बात कर रहे हैं और इसके बारे में डिस्क्रिप्टिव Statistics लगाना चाहते हैं और कंपैरिजन नहीं करना चाहते तो आप डिस्क्रिप्टिव Statistics के अंदर रह रहे हैं। लेकिन अगर आप हाइपोथेसिस और multiple mean of comparison start कर देंगे, यानी कि डिफरेंट मीन्स को कंपेयर करना स्टार्ट कर देंगे, then you jump into inferential statistics. लेकिन जब आप exploratory data analysis की बात कर रहे होते हैं ना, उस वक्त आप तीन चीज़ों को देख रहे होते हैं। मैं भी आपको बताता हूँ, just give me one second, मैं अपने पास जो बुक है उसे ओपन कर लूँ पहले।
सो, जो exploratory data analysis होती है उसके अंदर हम क्या करते हैं, हम बेसिकली वेरिएबिलिटी को भी देखते हैं, डेटा की डिस्ट्रीब्यूशन को भी देखते हैं, बाइनरी और कैटेगोरिकल वेरिएबल्स को भी हम स्टडी करते हैं, कोरिलेशन को देखते हैं, ठीक है, कोरिलेशन, और फिर एट द एंड हम कंपैरिजन करते हैं, ठीक है। अब आपको जो मैंने चार पॉइंट्स बताए हैं, जो चार पॉइंट्स बताए हैं, like these four points, just I will show you here, ये वाले जो चार पॉइंट्स हैं, एक का नाम है कंपोजिशन, इसमें आप डेटा को देखते हैं कि डेटा में कैटेगोरिकल वेरिएबल कितने हैं, न्यूमेरिकल कितने हैं, बाइनरी कौन सा है, फलां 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 फलां। डिस्ट्रीब्यूशन जिसमें आप देखते हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है या कोई और किस्म के डिस्ट्रीब्यूशन है। आउटलायर्स को देखते हैं इसी के अंदर, एनॉमलीज को रिमूव करते हैं। फिर आप देखते हैं रिलेशनशिप, दो वेरिएबल्स का आपस में रिलेशनशिप कैसा है। फिर आप देखते हैं कंपैरिजन। जब आप ये चारों चीज़ें देख लेंगे तो ये आपका exploratory data analysis भी हो जाएगा, ठीक है। आप डेटा को एक्सप्लोर कर रहे हैं। और एडवांस लेवल पे जो exploratory data analysis है ये बेसिकली डिस्क्रिप्टिव Statistics के अंडर ही आता है। लेकिन लोग क्या कर रहे हैं अब, अब कंपेयर भी कर रहे हैं डिफरेंट किस्म के मीन्स को, ताकि वो अंदाज़ा लगा सकें। वो सिर्फ कंपेयर कर रहे हैं ए को बी के साथ, ये नहीं कह रहे कि ए और बी अगर आपस में सैंपल में डिफर कर रहे हैं तो ये पॉपुलेशन के अंदर भी डिफर करेंगे, ये नहीं कह रहे, प्रिडिक्शन नहीं दे रहे, कोई एनालिसिस फाइनलाइज नहीं करके बता रहे कि फ्यूचर में क्या होगा, बट they are saying कि ये दोनों डिफरेंट हैं। तो ये वाला कंपैरिजन आप डिस्क्रिप्टिव Statistics के अंदर ही करते हैं। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। ये है जी मेरे पास एक डब्बा, ये है दूसरा डब्बा, यानी कि कॉलम, दो कॉलम है मेरे पास। एक है फीमेल का कॉलम और एक है मेल का कॉलम। अगर मैं फीमेल से उनकी एज पूछूं पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, मेल से पूछूं तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, इसका मीन लूंगा पंद्रह, बीस, पच्चीस और तीस, इन सभी को अगर जमा करके इनका मीन लें तो कितना बनता है, पाँच पाँच दस जीरो, एक इधर आ गया, दो दो चार दो छः तीन नौ, ये बन गया नब्बे, नब्बे ही बनता है, नब्बे डिवाइडेड बाय चार, ये मेरे पास आ जाएगा इसका मीन। और यहाँ पे होगा तीस और तीस साठ, पाँच पैंसठ चालीस, एक सौ पाँच और पैंतालीस, एक सौ पचास डिवाइडेड बाय चार, इसका जो मीन होगा वो मेरे पास यहाँ पे आ जाएगा। सो नब्बे बाय नब्बे बाय चार यानी कि ninety by four, this is twenty two, twenty two point five, ये हो गया फीमेल का मीन ऑफ एज। और यहाँ पे एक सौ पचास को चार पे अगर डिवाइड किया जाए तो ये हमारे पास सैंतीस इशारिया पाँच आ जाएगा। अब आप देखें कि देखने से ये दोनों मीन डिफरेंट लग रहे हैं। इनकी बेस पे हम कह सकते हैं कि ये मीन ले लिया हमने, अगर हमारे पास इनकी स्टैंडर्ड डेविएशन भी आ जाए तो हम इनको अंदाज़ा लगा के बता सकते हैं कि ये दोनों आपस में डिफर कर रहे हैं या नहीं कर रहे, ठीक है। अब देखें ये एज का कॉलम है दोनों के, ठीक है। अब मैं यहाँ पे कह सकता हूँ the average of female age is 22.5, यहाँ पे बाईस इशारिया पाँच जो है वो फीमेल की एज है, ठीक है। बट जो मेल की एज है वो सैंतीस इशारिया पाँच है। इसका मतलब है कि ऑन एन एवरेज हमारे पास सैंतीस इशारिया पाँच डिवाइडेड बाय बाईस इशारिया पाँच ये हमारे पास बनता है पंद्रह। हम कह सकते हैं कि लड़के जो हैं वो पंद्रह साल ऑन एन एवरेज बड़े हैं एज कंपेयर टू फीमेल, और यही जो है हमें कंपैरिजन ऑफ मीन्स जो हैं ये बताते हैं, कंपैरिजन ऑफ मीन्स, ठीक है। कंपैरिजन ऑफ मीन्स ये बताते हैं हमें कि अगर दोनों के मीन्स हम रखें साथ साथ, फीमेल का मीन है हमारे पास आया किसी भी डेटा का बाईस इशारिया पाँच, ठीक है, और यहाँ पे मेल का हमारे पास आया सैंतीस इशारिया पाँच। अब हमने ये अंदाज़ा लगाया कि पंद्रह का फ़र्क है। अब पंद्रह का फ़र्क का मतलब ये है, या तो हम ये कह सकते हैं कि लड़कियां पंद्रह साल छोटी हैं एज़ कंपेयर टू बॉयज़, या हम ये कह सकते हैं कि लड़के पंद्रह साल बड़े हैं एज़ कंपेयर टू फीमेल्स, ठीक है। लेकिन आप देखें कि ये तो हम सिर्फ एक मीन की बेस पे बता रहे हैं। जब हम स्टैंडर्ड डेविएशन को भी इसके अंदर काउंट करेंगे और सारे के सारे रेप्लिकेट लेंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस कंपैरिजन को हमें और भी अच्छे तरीके से परफॉर्म करना पड़ेगा, और उसके लिए रिकग्नाइज्ड टेस्ट्स मौजूद हैं, टेस्ट्स मौजूद हैं इनसाइड Statistics, ठीक है। और उन टेस्ट को हम कैसे नाम देते हैं मैं अभी आपको बताता हूं। सबसे पहली चीज़ ये है कि जब आप दो मीन्स को कंपेयर कर रहे हैं, when you are comparing two means, तो आपके पास दो टेस्ट लगते हैं। एक है टी टेस्ट, इसको स्टूडेंट्स टी टेस्ट भी बोलते हैं, स्टूडेंट्स टी टेस्ट, ठीक है, और दूसरा है आपके पास जी टेस्ट। सही हो गया। ये दो टेस्ट जो हैं ये आपको बताते हैं कि इन दोनों के अंदर क्या फ़र्क है, और जब आपको ये दोनों टेस्ट समझ आ जाएं तो आप उसकी बेस पे आगे चल सकते हैं। अब एक और चीज़ है, हमने दो मीन्स को कंपेयर करना है, तो हमारे पास जो टी टेस्ट है उसकी तीन टाइप हैं, ठीक है, और उसको देखते हैं कि वो कौन-कौन सी हमारे पास टाइप्स जो है मौजूद हैं। हैं तो मेजर तीन से भी ज़्यादा, but I am just going to tell you some important one. पहली टाइप हमारे पास होगी वन सैंपल टी टेस्ट।
ठीक है, वन सैंपल टी टेस्ट। फिर हमारे पास आगे होगी इंडिपेंडेंट टी टेस्ट, ठीक है। फिर उसके बाद जो आगे हमारे पास है वो है रिपीटेड मेजर टी टेस्ट, ठीक हो गया। और इसके बाद हमारे पास एक और सब टाइप है जिसको अनइक्वल वेरिएंस वाला टेस्ट बोलते हैं, अनइक्वल वेरिएंस, यानी कि इसके अंदर आपके पास जो दो मीन्स आए हैं ना उनके साथ उनका वेरिएंस भी काउंट होता है और वो आपको बताते हैं कि टेस्ट जो है वो किस तरीके से परफॉर्म होना है। अब टी टेस्ट के बारे में हम आगे चलेंगे, हमें पता चल जाएगा कि टी टेस्ट क्या होता है और उसको हम पढ़ेंगे। फिर जी टेस्ट आता है। टी टेस्ट तब यूज होता है जब आपके पास लेस देन थर्टी सैंपल साइज हो, ठीक है, और जी टेस्ट तब यूज होता है जब ग्रेटर देन थर्टी हो। ये थोड़ी सी अपने दिमाग में बात रख लीजिएगा जी टेस्ट और टी टेस्ट के बारे में, राइट। टी टेस्ट और जी टेस्ट की अजम्पशन जो है, और इसको हम बेसिकली यूज तब करते हैं जब आपने दो मीन्स को आपस में कंपेयर करना हो। यहां तक क्लियर हो गया। हमारे पास जी टेस्ट और टी टेस्ट, इन दोनों में फर्क देखने के लिए हमें डिफरेंट चीज़ों का भी ख्याल रखना पड़ता है। अब वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं हम वो भी देखते हैं। जस्ट अ मिनट, मैं आपके सामने एक डायग्राम लेके आता हूं, दिस वन, और इसको समझते हैं। पहली चीज़ तो ये है कि यहां पे जो पैरामेट्रिक आया है इसको मैं आपको बताता हूं कि क्या होता है। सिंपली ये कि अगर आपका डेटा नॉर्मल है, डेटा नॉर्मल है तो उसको पैरामेट्रिक टेस्ट जो है उस पर लगते हैं। सिंपल आप ये बात याद रखें। Second, one sample T test पे टी टेस्ट भी लगेगा, जी भी लगेगा। वन सैंपल टी टेस्ट का मतलब यह है कि आपके पास एक ही सैंपल है और उसको आप, यानी कि ये एज का सैंपल है, आप एक नॉन एज के साथ, नॉन एज के साथ कंपेयर कर रहे हैं, पचास साल के साथ, ठीक है। ये है तो फिर भी कंपैरिजन ही ना, इसका मीन इस एक नॉन एज के साथ कंपेयर करेंगे। ये होता है one sample T test. Two sample क्या होता है, जब आप मेल और फीमेल की एजेस को आपस में कंपेयर करें, ठीक है, वन और टू को। इसमें इंडिपेंडेंट सैंपल हो तो आपके पास टू ग्रुप टी टेस्ट लगता है और जी टेस्ट लगता है। अगर पेयर्ड सैंपल्स हैं तो पेयर्ड टी टेस्ट होता है। अब पेयर्ड या रिपीटेड मेजर्स को पेयर्ड बोलते हैं। पेयर्ड टी टेस्ट क्या है, मिसाल के तौर पे अगर आपके पास एज है फीमेल्स की, फीमेल की एज, और ये है जनाब 2019 की, ठीक है। इसको आपने कंपेयर करना है फीमेल की एज 2023 में, वही फीमेल्स हों सारी की सारी और उन्हीं की एज आपने कंपेयर करनी हो, ठीक है। सो, इस तरह के टेस्ट को, क्योंकि एक दफ़ा आपने मेजर्स ली फिर दूसरे टाइम पॉइंट पे आप उन्हीं सारे सैंपल्स की मेजर ले रहे हैं, इसको, इसके लिए आपके पास लगता है paired T test. Paired T test क्या होता है? पेयर्ड टी टेस्ट वो होता है जिसके अंदर आप एक ही चीज़ को बाद दोबारा मेजर करते हैं और इसी को रिपीटेड मेजर का टेस्ट बोलते हैं, रिपीटेड मेजर को, ठीक है, पेयर्ड टी टेस्ट बोलते हैं। तो अनपेयर्ड क्या हुआ? जो आपका इंडिपेंडेंट है, ठीक है, इसको अनपेयर्ड बोलते हैं, इसको आप पेयर्ड बोलते हैं। ये इतना सा फर्क है इन दोनों में, पेयर्ड और अनपेयर्ड टी टेस्ट। फिर वन सैंपल होता है। इसका मतलब है कि हमारे पास टी टेस्ट की तीन टाइप होगी, एक है वन सैंपल, दूसरी है हमारे पास अनपेयर्ड और तीसरी हमारे पास है पेयर्ड। ठीक हो गया। और फिर इसमें आगे चक्कर आता है इक्वल वेरिएंस और अनइक्वल वेरिएंस का, but for now we will see कि ये तीन किस्म के टू सैंपल टी टेस्ट हमारे पास मौजूद हैं। फिर जी टेस्ट भी तब लगेगा जब आपके पास न, जो सैंपल जो साइज है वो 30 से ज़्यादा होगा। सिंपल है जी, यहाँ तक क्लियर हो गया आपको, समझ आ गई। एक और यहाँ पे आपको जी टेस्ट और टी टेस्ट की मैं एग्जांपल दे देता हूँ। यहाँ पे चेक करें, अगर आपके पास पॉपुलेशन का स्टैंडर्ड डेविएशन मौजूद है या सैंपल का भी अगर आप बोलें तो, तो आपके पास जो सैंपल साइज है अगर 30 या 30 से ज़्यादा है तो आप जी टेस्ट या टी टेस्ट यूज़ करते हैं। अगर ज़्यादा है तो जी टेस्ट, अगर कम है तो टी टेस्ट। अगर आपको स्टैंडर्ड डेविएशन ही में नहीं मौजू-, अ, नहीं पता तो आप फिर भी टी टेस्ट यूज़ कर लेंगे। सिंपल इज दैट, ठीक है। सो ये एक छोटी सी साइंस होती है। अब आप सोच रहे होंगे कि जी टेस्ट और टी टेस्ट इतने मुश्किल हैं, किस तरीके से हम इन्हें कंपेयर करेंगे और कौन-कौन सी चीज़ें हमें मद्देनज़र रखनी होंगी। डोंट वरी, मैं भी आपको समझाता हूँ। लेकिन उससे भी पहले आपने एक काम करना है। वो काम ये है जो अब हम करने वाले हैं, वो है हमें समझना है कि हाइपोथेसिस क्या होते हैं। और दो किस्म के हाइपोथेसिस होते हैं, H naught and H one. इसको बोलते हैं नल हाइपोथेसिस, इसको बोलते हैं हम अल्टरनेट हाइपोथेसिस।
ठीक है, ये हमने अब समझने हैं। ठीक है, फिर हम आगे मूव करेंगे।